किसान भाइयों नमस्कार, मैं विकास गौड़। आज के वीडियो में हम बात करेंगे बंगाल के बारे में या संभल के बारे में या बुलंदशहर के बारे में या जहाँ कहीं भी जो डंप है उसके बारे में बात करेंगे। क्योंकि किसान भाइयों अभी काफ़ी लोग ये कह रहे हैं कि बंगाल में काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम है, ठीक है। तो इसके बारे में मैं खुलासा करने वाला हूं और साथ में जो बाराबंकी के किसानों के बारे में भी हम लगातार बता रहे हैं, जो लाल आलू की खेती करते हैं, चाहे बाराबंकी के हों चाहे कन्नौज के हों, उनके लिए भी एक फिर से आज एक अच्छी खबर है, वो इस वीडियो को पूरा जरूर देखें। तो आज की वीडियो में भी आपको बहुत कुछ जानकारी मिलने वाली है, केवल एक जानकारी नहीं, काफ़ी बहुत ज़्यादा जानकारी मिलेंगी। तो किसान भाइयों वैसे तो मुझे पता है कि आप लोग लगातार हमारी वीडियो देख रहे हो। कल मैंने लगातार जल्दी में ही दो वीडियो डाल दी थी। एक तो मैंने अपनी डाली जो भाव के बारे में या वैसे कुछ जो जानकारी दी, उसके जस्ट एक या डेढ़ घंटे बाद ही एक और मैंने वीडियो डाली जिसमें मैंने इंटरव्यू लिया था एक कोल्ड वालों का, विराट शीतगृह जो कोल्ड है उसका मैंने इंटरव्यू लिया था। तो भाई वो इंटरव्यू काफ़ी अच्छा लिया था, आपके जो सवाल थे वो पूरा मैंने उसमें पूछा है, उसको जाके आप नीचे देखिए, वो इंटरव्यू आपके लिए काफ़ी काम आने वाला है। जो जानकारी उस इंटरव्यू में ली गई है या भाड़े वाली जानकारी हो, काफ़ी लोग कहते हैं कि भाड़ा सरकार कुछ बता रही है, कोल्ड में कुछ लिया जा रहा है, किसानों के समझ में नहीं आ रहा है भाड़े का क्या होगा। बहुत कुछ मैंने पूछा है, भाड़े के बारे में भी पूछा है, मैंने ये भी पूछा है कि 2023 में 1000 आलू बिकेगा या नहीं बिकेगा, सब कुछ पूछा है। तुरंत इंटरव्यू को अगर नहीं देखा तो जाके देखिए, लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को पूरा जरूर देखना। तो आज के इस वीडियो में हम बात कर लेते हैं कुछ सबसे पहले संभल के बारे में। संभल में भी लगातार तेजी का रुख बना हुआ है और बाराबंकी में भी आज फिर बीस रुपए की तेजी है लाल आलू पे। कल भी किसान भाइयों तेजी थी, आज भी तेजी है। क्यों? क्योंकि वहां पे जो डंप है उसको ढूंढ ढूंढ के निकाला जा रहा है, तो आप समझ सकते हो वो डंप भी ज्यादा दिन नहीं चलने वाली है। और किसान भाइयों फिर मैं आपको बंगाल के बारे में बताऊंगा। बंगाल की अभी पूरी तरह रिपोर्टिंग नहीं आई है, लेकिन नॉर्थ बंगाल में हमें एक चीज और सुनने को मिली है जिसके बारे में आपको इस वीडियो में पूरा कुछ मैं बताने वाला हूं। तो देखिए, अगर मैं सबसे पहले मैं नॉर्थ बंगाल के बारे में बात कर लेता हूं, फिर मैं बाराबंकी के बारे में या संभल के बारे में बात करूंगा। तो देखिए, बंगाल में लाल आलू में तेजी है बंगाल में, लेकिन सफेद आलू में तेजी नहीं है, जो कि नॉर्थ बंगाल में। वहां पर नॉर्थ बंगाल में लाल आलू होता है, लाल आलू में तेजी, सफेद में गिरावट है। अब क्यों है वो भी मैं आपको बताऊंगा। सफेद आलू काफी कम किसान करते हैं। अगर किसी व्यापारी को एक गाड़ी लोडिंग करानी हो तो उसके लिए उसे काफी जगह ढूंढना पड़ता है। हो सकता है तीन दिन में एक गाड़ी बने, चार दिन में एक गाड़ी बने, तो जो पहले आलू ले लिया जाता है उसमें दिक्कत आ जाती है, तो इस वजह से उसकी डिमांड नहीं है वहां पे, ठीक है। और ज्योति आलू होता है वहां सफेद में। अब लाल आलू की तो ये बात है, लाल आलू वहां पे भी खपत खपत में जाता है नॉर्थ बंगाल में, प्लस असम में जाता है, नेपाल में जाता है, कुछ बिहार में भी जाता है, तो इस वजह से वहां पे उसकी बहुत ज्यादा डंप वाले आलू की बिक्री हो जाती है। अब नॉर्थ बंगाल में इस समय डंप ही ज्यादा नहीं है, तो फिर अब क्या होगा, एक महीने के लमसम डंप चलेगी, जबकि उनके लिए ढाई महीने तक राशन का आलू डंप में रहना चाहिए, क्योंकि ढाई महीने बाद कोल्ड खुलते हैं और इस बार तो उनके कोल्ड लगभग एक या डेढ़ महीने बाद खुल जाते हैं, तो इससे बढ़िया और क्या हो सकता है। लेकिन आज बंगाल के बारे में एक और नई चीज मैं आपको बताने वाला हूं। तो वैसे तो मैं दो तीन चीज बताऊंगा आपको बंगाल के बारे में, इसके बारे में भी आपको जानना जरूरी है, क्योंकि इस चैनल पे आपको अलग हटके ही जानकारी मिलती है, ठीक है। कि ये तेईस सबसे अलग हो रहा है बंगाल के लिए भी। तो सुनने में ये आ रहा है कि बंगाल में लगभग तेरह करोड़ के आसपास पैकेट हो जाएँगे। तो चलो मान लेते तेरह करोड़ पैकेट भी हो जाएँगे तो लेकिन सात आठ साल में सबसे अलग 2023 होने वाली है। अब वो क्यों होने वाली है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए 2016 से लेकर 2022 तक अभी भी तेरह का आंकड़ा कभी नहीं आया है। अभी तक जो आलू वहाँ पे लोडिंग हुआ है उसमें तो मैं बताता हूँ कैसे। तो बहुत ज़्यादा ध्यान से इसको देखना। तो देखिए बंगाल में अब तक जो कोल्ड लोड हुए थे 2016 से और 22 के बारे में बताऊँगा पहले मैं आपको। तो 2016 में लगभग 11 करोड़ बहत्तर लाख हुआ था 2017 में 14 करोड़ बत्तीस लाख हुआ था और 2018 में 14 करोड़ चार लाख हुआ था पैकेट वहाँ पे लोडिंग और 2019 में 12 करोड़ उनहत्तर हज़ार हुआ था सिक्स नाइन और 2020 में 11 करोड़ इकतीस लाख हुआ था। अब 2021 में 14 करोड़ अड़तालीस लाख पैकेट थे और 2022 में 12 करोड़ पैंसठ लाख पैकेट थे। आप मुझे एक बात बताइए, छह सात आठ साल में इसमें तेरह करोड़ का कोई आंकड़ा है? नहीं है। अगर 2023 में हो जाता है तो ये तो सबसे अलग साल रहेगी ना, ना तो घाटे वाली ना ज़्यादा मुनाफे वाली। हम तो यही चाह रहे हैं कम से कम बीच वाली साल तो ये बनी जाए, किसानों को पैसा तो मिल ही जाए। तो ये तो एक सबसे अलग हटके बात हुई है, काफ़ी अच्छा मुझे लग रहा है। अगर ये भी होता है तो बढ़िया है, वैसे कमी होने की चांस है, लेकिन इतना भी हो जाता है, तेरह का आंकड़ा भी आ जाता है, फिर भी 2023 सबसे अलग साल है, 2000 मतलब आठ सालों में सबसे अलग साल है। अब किसान भाइयों एक नई चीज और है, वहाँ के किसानों के लिए सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो है, काफी यूपी के किसान भाइयों को इतनी फिर भी प्रॉब्लम नहीं है जितने वहाँ के किसानों को प्रॉब्लम है। तो मैं आपको कुछ चीजें बताना चाहूंगा बंगाल के बारे में। तो नॉर्थ बंगाल में काफी किसान भाई मजबूरी में आलू अब डंप लगा रहे हैं। वैसे वो आलू अपना कोल्ड में डालते, लेकिन मजबूरी में डंप लगानी पड़ रही है। क्यों लगानी पड़ रही है ये भी मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए बंगाल में 200 पैकेट का खर्चा, यानी 200 पैकेट वहां एक एकड़ में लगभग निकलते हैं। मान लेते हैं इस बार जो कम पैदावार निकल रही है एक एकड़ में लगभग आ रहा है एवरेज। अब 200 पैकेट का खर्चा बंगाल में कितना आता है वो मैं आपको बता दूं। 200 पैकेट का खर्चा लगभग पंद्रह हजार रुपए करीब आता है कोल्ड में आलू पहुंचाने तक के लिए, और किसान भाइयों के पास दस हजार भी नहीं है तो वो अपने कोल्ड में आलू कैसे रखेगा। तो यही सबसे बड़ी प्रॉब्लम आ रही है, इस वजह से उनको मजबूरी में डंप लगानी पड़ रही है। फिर भी डंप ज्यादा नहीं है, डंप तो कम ही है, कोई दिक्कत नहीं है हमें। तो देखिए खर्चा मैं आपको बता देता हूं जो मैंने काफी गहराइयों से निकाला है वहां का, एक एक पॉइंट मैंने पूछा वहां का। जैसे हमने कल के इंटरव्यू में पूछा ना कोल्ड वालों से एक एक पॉइंट, इसी प्रकार हम वहां से जानकारी भी निकालते हैं। तो देखिए वहां पे चालीस रुपए पैकेट का खर्चा आता है खेत से लेके और कोल्ड तक पहुंचाने तक पंद्रह किलोमीटर के दायरे में जहां कोल्ड होते हैं चालीस रुपए पैकेट का खर्चा आता है। वो कैसे आता है मैं आपको बता दूं। जो मतलब जो ठेली से ट्रॉली से जो खेत से निकाल के कोल्ड तक लाया जाता है उसमें लगभग बत्तीस रुपए से पैंतीस रुपए का खर्चा आ जाता है। वो भी खर्चा इसलिए आ रहा है क्योंकि हर कोई किसान ये कह रहा है पहले मेरे डालना चाहिए आलू, पहले मेरा डालना चाहिए, इस वजह से एक दो रुपए बढ़ गया है। वैसे पच्चीस रुपए से ऊपर ही रहता है वहां पे भाड़ा, नीचे आता ही नहीं है। हमारे यहाँ तब भी थोड़ा दूर है तो बीस रुपए में चला जाता है, ठीक है। तो वहां पर लगभग चौंतीस रुपए का खर्चा आ रहा है अब इस समय किसान भाइयों के लिए दो सौ पैकेट कोल्ड तक ले आने के लिए, और छह रुपए वहां से लोडिंग है, यानी खेत से और ट्रॉली में डालने तक का छह रुपये खर्चा है। तो लगभग चालीस रुपये पैकेट का ये खर्चा आ रहा है। तो आप लगा लीजिए दो सौ पैकेट का चालीस गुणा कर लीजिए, आठ हज़ार रुपये तो ये हो गया, ठीक है। अब उसके बाद बीस रुपए पैकेट वहाँ कोल्ड वाले ये कहते हैं कि भैया अपने बॉन्ड ले जाइए बीस रुपए पैकेट के हिसाब से, यानी अगर हमें सौ पैकेट अगर कोल्ड में रखने हैं तो वो हमें बीस रुपए के हिसाब से पहले जमा कराएँगे कि आप पहले इधर रख जाइए हज़ार रुपये, ठीक है, और तब अपने बॉन्ड ले जाइए और आलू ले आइए। तो इस प्रकार वहाँ पे लगभग बीस रुपए पैकेट के हिसाब से बॉन्ड मिलता है, जो कि किसान वहाँ पे दो हज़ार रुपये जमा करके आते हैं दो सौ पैकेट डालने के लिए और बॉन्ड ले आते हैं, ठीक है। उनकी पक्की हो जाती है कि हाँ उनके आलू इतने आ रहे हैं, एक तरह का ये मान सकते हो। तो चार हज़ार रुपये ये हो गया दो सौ पैकेटों का खर्चा, दो सौ इंटू लगभग बीस रुपये पैकेट्स के हिसाब से चार हज़ार ये हो गया। अब उसके बाद ये मान सकते हो बारदाना वहां जो लगता है, बारदाना दस रुपये पैकेट है, तो दो सौ पैकेट का दो हज़ार बारदाना हो गया, ठीक है। बारदाने का ये खर्चा हो गया। बारदाना यही बोलते हैं जो पैकेट होते हैं, कट्टे होते हैं, जो कुछ होता है, यहाँ प्लास्टिक वाली पैकेट में लगता है दस रुपये वाला बारदाना। और दो रुपये पैकेट किसान भाई जब वो कोल्ड में आलू ले जाते हैं ना, जब कोल्ड में ले जाते हैं और कोल्ड वाले जब उसे मतलब ठेली में से निकाल के अपने वहां पे जो लगाते हैं कोल्ड में, उसमें दो रुपये और किसान को और देने पड़ते हैं। यहाँ तो हम कुछ नहीं देते, वहाँ किसान को ही देने पड़ते हैं, ठीक है, अनलोडिंग करने के कोल्ड में। तो चार चार सौ रुपये ये हो गया दो सौ पैकेट का खर्चा। प्लस यहाँ पे जो वजन कराया जाता है हर ठेली का, यानी दो ठेली गई तो सौ रुपये ठेली के हिसाब से लगा लीजिए, दो सौ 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 पैकेट की ठेली आती है, तो लगभग दो सौ रुपये ये हो गया वजन का। तो आप जैसे इनको टोटल जोड़ोगे तो टोटल किसान भाइयों इनका खर्चा आ रहा है आठ हज़ार एक, चार हज़ार एक, दो हज़ार एक, फिर चार सौ एक, फिर दो सौ एक, तो ये आ रहा है चौदह हज़ार छह सौ रुपये टोटल। अगर आपकी पेट्रोल खर्चा, चाय खर्चा जो कुछ लगा के लगभग पंद्रह हज़ार के लमसम किसान भाइयों का खर्चा आ जाता है दो सौ पैकेट डालने के लिए। इस वजह से कुछ किसान भाई मजबूरी में वहां पर डंप लगाते हैं। तो पहली बात तो ये है किसान भाइयों बंगाल की। अब बात करते हैं कुछ बाराबंकी के बारे में। तो बाराबंकी में आज आज के रेट की बात करें सिंधु राजेंद्र वन आलू की, तो बीस रुपए वहां पे बढ़ोतरी की गई है और सात सौ इक्यावन वाला, सात सौ पचास वाला आलू आज सात सौ सत्तर रुपए तक वहां पे बिका है कुंटल का बिल्टी वाला, ठीक है। किसानों को तो लगभग वही मिलेंगे, छह सौ सत्तर के लमसम रेट मिल पाएंगे, क्योंकि बिल्टी में सौ रुपए का ऐसे आ जाता है ये, ठीक है। और नॉर्थ बंगाल की बात करें तो लाल आलू बिक रहा है साढ़े तीन सौ से लेकर चार सौ रुपए वीआईपी क्वालिटी का, वहां पे भी लगभग काफी बढ़ोतरी देखी गई है, तेजी देखी गई है, आप ये मान सकते हो। लाल आलू पहले जो तीन सौ रुपये पैकेट बिक रहा था वो अब बिक रहा है दो सौ रुपये पैकेट, ठीक है, क्योंकि लोकल की मांग नहीं है इसकी वजह से। अब बात करते हैं संभल की, तो संभल में किसान भाइयों पुखराज आलू छह सौ साठ रुपये या साढ़े छह सौ रुपये तक आसानी से बिक रहा है इस समय डंप वाला आलू। और यही आलू लगभग कुछ टाइम पहले तीन सौ साढ़े तीन सौ रुपये था, आज आप देख सकते हो आलू में तेजी आ रही है, कोई भी दिक्कत नहीं है, आलू डबल पे पहुंच गया है यहाँ पे देखें तो, ठीक है। और चिप्सोना की बात करें आठ सौ सवा आठ सौ आठ सौ रुपये वहां पे क्विंटल में चल रहा है अभी, कुछ साढ़े आठ सौ भी चल रहा होगा बढ़िया क्वालिटी का चिप्सोना। तो ये तो किसान भाइयों आज मैंने आपको काफी कुछ वीडियो में बताया है, तो ऐसी आपके लिए जानकारी लगातार मिलती रहेंगी। और इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब किया सब्सक्राइब जरूर करना। और किसान भाइयों आज हम संडे है, हो सकता है हम नाइट में आज लाइव आएंगे, उसमें आपसे बातचीत करेंगे, ठीक है। लगभग आठ साढ़े आठ बजे करीब हम लाइव आएंगे, उसमें आपसे बातचीत करेंगे, तो लाइव में भी आप जुड़ सकते हो। और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मैं विकास गौड़, नमस्कार।